तुक दूर केलो, दूर खरे हो, दूर खरे हो तुछ बताए। दूर खरे हो। नमस्कार दोस्तों दस दिन पहले की ये तस्वीरें याद है आपको सोशल मीडिया पर भी बहुत वाइरल हुई चैनलों पर भी बहुत चली क्या है तस्वीर ये तस्वीर तब की है जब यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ ने लखनों में दो हजार करोड की लागत से बनने वाले एक मौल का उदघाटन किया था मौल के मालिक यूसुफ अली के साथ मौल का मौइना किया मौल के भीतर कार्ट में बैटकर योगी ने काफी वक्त बिताए और उसके बाद ये एलान हुआ कि लखनों में अर्मों का निवेश हो रहा है और उन्में से एक निवेशक यूसुफ अली हैं केरल के मूलतर रहने वाले हैं अबू धाबी में रहते हैं दुनिया के दो दरजन देशों में उनका कारोवार है लेकि लखनों में दो हजार करोर का लूलू मॉल खुल गया योगी के इस इलान और उद्गाटन के साथ लेकिन बीते दस दिनों के भीतर लूलू मॉल को बदनाम करने की न जाने कितनी साजिशें हो रही है कभी कोई नमाज पढ़ने पहुंच जाता है कभी कोई हनुमान चलिसा पढ़ने पहुंच जाता है कभी करनी सेना का जत्था पहुंच जाता है कभी मॉल के किसी कोने में चार लड़के बैठकर हनुमान चलिसा मोबाइल में देखकर पढ़ने लगते है कभी मॉल के बारे में यह फवाफाइला दी जाती है कि वहाँ 80% कर्मचारी मुसलिम है कभी ये कह दिया जाता है कि मौल के मालिकों का रिष्टा अरब देशों से है इसलिए भारत विरोधी तत्तुस मौल के भीतर है ना जाने क्या-क्या इस मौल को बदनाम करने की साजिशे कैसी-कैसी साजिशों के बीच आज एक बाबा पहुँच गए लुलू मौल में दाखिल होने की कोशिश करते हैं अयोध्या में रहते हैं मठ के महंत भी कहते है और जब ये भगवाधारी स्वेंभु महंत लुलू मौल में दाखिल नहीं हो पाहे पुलिस वालों ने रोक दिया तो ना सिर्फ पुलिस वालों के साथ बसलूकी की, पुलिस वालों को धक्का देनी की कोशिश की, और जो कुछ कहा मॉल के बारे में, वो बहुत संगीन है, उस मॉल के बारे में, जिस मॉल का ओगाटन, खुद यूपी के मुख्यमंत्री ने किया था, उस मॉल के बारे में, इ कोई भी शरार्ती तत्तो कोई विवाद खड़ा ना कर सके ऐसे ताकीद खुद कल मुख्यमंत्री योग यादित नात्रे की थी उसके बाद पर इस बाबा का वहां पहुंचना और जो कहा वो कहना माईने रखता है सवाल ये है सुना है कि इन्हें हिरासत में तो लिया गया है लेकिन क्या ये सलाकों के पीछे जाएंगे और ऐसी कोशिशें अगर हो रही है इस तरह के बयान अगर दिये गए तो इसका मतलब क्या है ये सुनना जरूरी है जरा सुनिये इस स्वैंभू परमहंस आचारे को जो लगातार कहा उन्हें आद है को थी पैसा आघाए हम आयो है हम आया की वे दूस्टी करत के लिये लुलुमा भी गरह प्रण ये है इसे करेंगे ँकित कि अधर पचल गया कि अधरे माया आउगा मत पाहूंगा रागा धुल्यान सुट्टी करण कि अबाइद रूप से नमाज पड़ी गई है। गाहसे सब्सक्स्तरवा है। किहां भिधर को स्सक्तरिए में लुशा गुठेवर जोगिए में लुशाय कर्ускे जिए। करते हैं। Cô इस स्वंभू संथ महंत परमहंस लुलू मॉल के बारे में जो कुछ कहा बहुत संगिन है। जिस लुलू मॉल के मालिक केरल के मशूर कारोबारी हैं मैंने शुरू में जैसा की कहा दुनिया के दो दर्जन देशों में जिनका कारोबार है लखनों में उन्होंने दो हजार करोर का निवेश कर दिया और उस मॉल को आतंग का अड़ा, जिहाद का अड़ा एक भगवाधारी जाकर कह रहा है वो भी तब जब कल ही योगी आदितनाथ ने साप साप चेताबनी दी थी चेताबनी में क्या कहा था और क्यों योगी आदितनाथ को ये कहना पड़ा ज़रा सुनिये पहले योगी आदितनाथ के मूँ से और फिर कि बीते दस दिनों में लुलु मॉल को लेकर क्या कुछ हो रहा है और जो हो रहा है वो क्यों हो रहा है जारा सुनिये होगी आत्यतनात में कल उपी के वरिश्ट अधिकारियों के साथ बाचीत में क्या कहा था सुनिए लखनों में एक मॉल खुला है वह मॉल अपने ब्योसाइक प्रतिस्थान को लेके काम कर रहा है और उसको लेकर के राजनीती का ड़ा बनाना अनावस्यक बयान वाजी जारी करना और उसके नाम पर फिर सड़कों पर प्रदर्सन करके लोगों के आवागमन को बाधित करना और बार बार लखनों के प्रसासन के कहा गया सब के बावजूद भी अराजकता पैदा करने और सामपरदाइक विद्वेस की स्थिती पैदा करने का जो कुछ सित प्रियास हो रहा है यहाँ पे लखनों प्रसासन को बहुत गंभेरता से इसको लेना चाहिए सक्ति से ऐसे तत्तों से निपटना चाहिए जो अनावस्यक मामलों को बढ़ावा दे करके माहूल खराब करने का प्रियास करते हैं लुलु मौल को लेकर हर रोज हो रहे तमाशे के बाद कल योगी आदित नाथ को कहना पड़ा कि बार-बार लखनों के प्रशासन से कहा गया फिर भी अरजकता पैदा करने और सांपरधायिक विद्वेश पैदा करने का कुछ सिथ प्रियास हो रहा है लखनों प्रिशासन को सक्ती से ऐसे तत्तों से निबटना चाहिए जो माहौल खराब करने का प्रियास करते हैं तो आज जो ये बाबा पहुँचे, क्या मान लिया जाए, कि इनके ख्लाफ सक्त कारवाई होगी, क्या मान लिया जाए, कि जिस ढंग से कल योगी ने कहा, कि जो लोग अराजगता पैदा करने और सामप्रदाइक विद्वेश पैदा करने का कुछ सित प्रियास कर रहे हैं, उ कि उस मौल को आतंग का अड़ा कहा जिहाद का अड़ा कहा और योगिया अदितनाद जी सवाल आपकी साख पर है सवाल आपकी जुबान पर है कि अगर आपने कहा है तो उस पर अमल होना चाहिए और यह सवाल इसलिए उठेगा क्योंकि जो शक्स आज लुलु मौल जाकर इस उसरह की बात करके आया है वो भगवाधारी है तो हम इंतजार करेंगे कि अगर एक परमहंस जाकर एक मौल को जिहाद का अड़ा कहता है तो उस परमहंस के खिलाफ क्या कारवाई होती है और यह बीते दस दिनों से हो रहा है एक क्रोनलाजी है जैसे ही लुलु मौल का पहले भी बताया लुलु मौल जिनका है M.A.E. सुफली लुलु गृप है अबुधाबी में वो रहते है श्रूब में मैंने कहा और दुनिया के 22 या 23 देशों में जिसमें अमेरिका और एरोप के कई देश शामिल हैं वहां उनकी कंपनिया है रिटेल कारोबार है ऐसे हाइ पर मार्केट हैं मौल हैं उन्होंने निवेश किया और वो आए और उनकी एक साख है दुनिया भर में लेकिन मुसलिम है और मुसलिम है इसलिए जिस दिन मौल का उधगाटन हुआ उसी दिन से खेल शुरू हुआ दो दिन बात खबर आई कि मौल में कुछ लोग नमाज पढ मौल में सुन्दर कांड का पाठ करें फिर पुलिस सक्रिया हुई उन्हें रोका गया फिर उसके बाद हिंदू महासभा की इंट्री हुई फिर हुआ कि वहां हम हन्वान चलिसा का पाठ करेंगे कुछ लड़के वह हन्वान चलिसा का पाठ करते हुए कैमरे में कैद हुए या देखे गए, कुछ गिरफतारियां हुई है, कल परसों दो दिन लगातार लखनो पुलिस की तरफ से सूचना दी गई कि चार-पांच ऐसे लोग पकड़े गए जो नमाज पढ़ने की कोशिश कर रहे थे या नमाज पढ़ते पाए गए और कुछ ऐसे जो हन्मान चलिसा का पाठ कर रहे थे, ये लखनो पुलिस की तरफ से प्रस्विग्यति में उन लोगों के नाम और उन लोगों की तस्वीरों के साथ ये पुलिस ने सूचना भी थी, लेकिन सवाल ये उटता हो क्यों रहा है, और ये हो रहा है, तो योगी की चेताबनी के बाद एक बाबा कैसे पहुँच गया आज, और ये भी नमाज की खबर या नमाज पढ़ने वालों के जब विडियो वाइरल हुए, तो मैं देखा कुछ अख़वारों में, कुछ वेबसाइट में है, जिसमें लिखा गया था कि लूलू मॉल में साजिशन नमाज हुई थी, और CCTV से ये भी लग आए, कि नमाज पढ़ने वाले बाहर से आये थे, और नमाज के लिए जो मियाद होती है, वो पूरी नहीं हुई, 18 सेकेंड में कोई ऐसा लगा कि कोई आया, नमाज पढ़ने का उपकरम किया, वीडियो बनाया और चला गया, कोई समान नहीं खरीदा, और ना मॉल में घुम लोग है, उनका मकसद क्या है, वो कौन लोग है, जो एफवा फैला रहे थे, कि लुलू मॉल में 80% कर्मचारी मुस्लिम है, वो कौन लोग है, जो लुलू मॉल के मालिकों के खिलाब तमाम तरह की ब्रांतियां फैलाने की कोशिश कर रहे है, मुकंबल जाच होनी चाहिए, और मैं तो योगी ने जो कल कहा, उसका स्वागत करता हूँ, कि उन्होंने कम से कम कहा, कि जो लोग साम प्रदाइक विद्वेश पैदा करते हैं, कुछ सित प्रयास हो रहा है, उनके खिलाब कारवाई होगी, लेकिन ये कुछ सित प्रयास करते हुए, आज एक शक्त दिखे हैं, क्या उनके खिलाब कारवाई होगी, और ये जो तमाशा चल रहा है नो दिन, आट दिन से, उसका ही नतीजा हुआ, कि लुलु मॉल के प्रवंधन को ये प्रेस विध्यपती जारी करके कहना पड़ा, कि लुलु मॉल में 80% से जादा कर्मचारी हिंदू है, शेस में मु विध्यपती जारी करनी पड़ी, ऐसी नोबत क्यों आई, कोई कारोबारी लखनों में, यूपी में निवेश करता है, रिस्क लेकर इतना बड़ा मॉल खोलता है, उससे सूबे की अर्थ विवस्था को मदद मिलेगी, सैक्रों लोगों को रोजगार मिलेगा, और हुआ एक साजिश हो रही है, क्योंकि उसका नाम यूसुफ अली है, या उसके पीछे जो लोग है, साजिश करने के पीछे, उनका खुला सा होना चाहिए, लेकिन सवाल ये है, नमाज परते कौन लोग थे, ये भी पता होना चाहिए, हनुमान चालीसा और सुन्दर पाठ करने की कोश से लगातार हो रही है, उसका मकसद क्या है, आप जानते हैं, और ये हनुमान चालीसा के नाम पर जो बीते कुछ महनों से देश के अलग-अलग हिस्सों में हो रहा है, वो भी आप जानते हैं, वैसे मैं एक बात बता दू, व्यक्तिकत तोर पर, किसी भी प्रतिष्ठान का अधिकार है ये तै करना, कि उस प्रतिष्ठान के भीतर कोई धार्मिक गतिविदी नहीं होगी, लुलु मॉल के बाहर भी ऐसा अब ऐसा नोटिस चिपका दिया गया, लेकिन अगर मैं 30 साल, 20 साल पहले की याद करू, तो मुझे कई बार, चुकि नमाज 5 वक्त होता है, जो चला जाता है अपना चादर विछाकरिया जैसे भी, उससे कोई किसी को व्यवधान नहीं होता है, लेकिन हनुमान चलिसा का पाठ और सुन्दर कांड का पाठ वैसे नहीं हो सकता, जैसे हो रहा है, ये तस्मीर देखे, दो लड़के बैठे हैं, मॉल में कहीं ग्राउन पर, और वो मॉबाइल उनके हाथ में है, और वो हनुमान चलिसा का पाठ कर रहे हैं, यकीनन दावे के साथ कहा जा सकता है, कि हनुमान चलिसा का एक पन्ना भी इनको याद नहीं होगा, और ऐसे विडियो वाइरल हुए थे भी कुछ मेने पहले, जब हनुमान चलिसा का महौल द आदितनात की ड्यूटी है कि अगर मौल के उधगाटन में आप जाते हैं अगर आपके आमंतरन पर कोई निवेशक चाहे वो उसका नाम में यूसुफ अली क्यों नो आपके आमंतरन पर कोई निवेशक आकर दो हजार करोर का निवेश करता है तो उस निवेशक के हितों की हिफाज़त करना योगिया अदितनात आपकी ड्यूटी है और ऐसे बाबा और ऐसे लोग जो शुद्धी करन के लिए वहाँ पहुँच रहे हैं जो उस मौल को आतंक काड़ा और जिहाद काड़ा करें उनके खिलाफ कारवाई करना भी आपकी ड्यूटी है और साथ में बहुत भाईयों से हिंदू भाईयों से अपीर हम और आप मेंसे कितने लोग ऐसे हैं जो कहीं भी सड़क पर हनुआन चालिसा पढ़ते रहे हम आप मेंसे कितने लोग ऐसे हैं जो मानते हैं करहीं भी खड़े होकर सुन्दर कांड या बाल कांड या अवध्या कांड का पाट हो सकता है लेकिन अगर आप के भीतर नफरत के पौधे में इतनी जड़ें नहीं जमाई हो तो आप 20 साल, 25 साल, 15 साल पहले का हिंदुस्तान याद करिए कि क्या नमाज कहीं लोग अदा करता था आपके पडूस में कहीं जाते हुए ऊपके महले में कोई समान बेचने वाला आया उसका वक्त हुआ कहीं भी सड़क के किनारे तो क्या आपको तब इतना एतराज होता था इतना गुस्सा होता था कि आप यहां नमाज पढ़ा तो हम यहां आनवान चलीसा पढ़ेंगे हम यहां सुन्दर कांट पढ़ेंगे हम यहां भगवती जागरन करेंगे होता था क्या आज क्यों हो रहा है यह सोचने की ज़रूरत है तो फिलाल लुलु मॉल में जो हो रहा है और लुलु मॉल को बदनाम करने के जो साज़िशे हो रही है उन साज़िशों को नाकाम करने के ड्यूटी यूपी प्रशासन की है यूपी सरकार की है लेकिन कुछ सोचना हमको और आपको भी है फिलाल इस वीडियो को खत्म करते हैं नमस्कार